नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Ottava Rima और Spenserian stanza के बारे में। दोस्तों इससे पहले मैं आपके लिए दो वीडियो अपलोड कर चुका हूं जिसमें हमने Couplet डिस्कस किया था और Terza Rima और Quatrain को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। दोस्तों शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। शुरू करते हैं दोस्तों Ottava Rima से। Ottava Rima क्या होता है? ये एक stanza होता है दोस्तों जिसमें आठ लाइनें होती हैं। Ottava Rima के अंदर दोस्तों कितनी लाइनें होती हैं दोस्तों? आठ लाइनें होती हैं। Ottava Rima हमें अधिकतर आयाम्बिक पेंटामीटर में दोस्तों लिखा हुआ मिलता है। I hope दोस्तों मीटर्स की जानकारी अब आपको हो गई होगी। यदि आपको मीटर की जानकारी नहीं है तो मैंने मीटर को लेकर भी एक वीडियो अच्छे से दोस्तों समझा के रखा है कि मीटर क्या होते हैं और किस तरह से वो काम करते हैं। स्पेशली मैंने उसमें आयाम्बिक पेंटामीटर की दोस्तों बात की है क्योंकि Literature में अधिकतर वर्क आयाम्बिक पेंटामीटर में ही लिखे होते हैं। The stanza form was first used in England in the early sixteenth century by Sir Thomas Wyatt. दोस्तों इसको इंग्लैंड में इंट्रोड्यूस करने वाले कौन थे दोस्तों? उनका नाम है Sir thomas wyatt. इन्होंने इसको इंग्लैंड में सबसे पहले इस्तेमाल किया था। कब किया था दोस्तों? अर्ली सिक्सटीन्थ सेंचुरी में इन्होंने इस्तेमाल किया था। यदि क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह का आता है कि Ottava Rima किसने इंट्रोड्यूस किया था या फिर Father of ottava rima कौन है, तो आपको दोस्तों Sir thomas wyatt इसमें मेंशन करना है। और ये कब इंट्रोड्यूस हुआ था? अर्ली सिक्सटीन्थ सेंचुरी में दोस्तों ये इंट्रोड्यूस हुआ था। It is use to write long narrative poems. देखिए जो भी ऐसे स्टैंजाज होते हैं जिसमें ज़्यादा लाइंस होती हैं वो हमेशा नैरेटिव पोएम्स को लिखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। उनमें से ही दोस्तों Ottava Rima भी एक है जिसे नैरेटिव पोएम लिखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। शैले ने इसका इस्तेमाल किया था दोस्तों the which of Atlas में और कीट्स ने the ports of Basel में इसका दोस्तों इस्तेमाल किया था। अब बताता हूं मैं दोस्तों इसकी Rhyming scheme के बारे में। देखिए अगर मैं इसकी बात करूं Ottava Rima की जो Rhyming scheme है वो कुछ इस तरह से होती है, A B A B A B C C. अब यहाँ पर लास्ट में सी सी देखने के बाद आपको पता चल गया होगा कि ये क्या है। ये क्या है दोस्तों? ये एक Couplet है। जब भी किसी भी stanza की किसी भी लाइन की दो लाइनें लास्ट में या शुरू में मैच होती हैं तो वो क्या होता है दोस्तों? एक Couplet होती है। Couplet जो होता है वो दो लाइन का stanza होता है जिसकी राइम बिल्कुल सेम होती है। I hope आपको समझ में आया होगा Couplet किस तरह से हम पहचानते हैं।
यहाँ पर दोस्तों मैंने एक एग्जाम्पल लिया है आपको Ottava Rima समझाने के लिए, जो है द विच ऑफ एटलस, जो लिखा गया है दोस्तों एक रोमांटिक पोएट पीवी सैले के द्वारा, जिसमें 78 Ottava Rima स्टैंजाज हैं। देखिए इसमें 78 Ottava Rima, 8 लाइन के स्टैंजा हैं, 78, 78, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ इनकी Rhyming scheme मैंने लिख दी है एडवांस में ही, पहले से ही। तो ये देख लीजिए आप Rhyming scheme. इसकी Rhyming scheme निकालने का तरीका दोस्तों मैं बता देता हूँ आपको। क्रिएचर, देखिए Rhyming scheme निकालने के लिए आपको पूरा टेक्स्ट पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरी लाइन पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको लाइन का जो लास्ट वर्ड है उसको ही दोस्तों पढ़ना है। जैसे कि मैंने क्रिएचर पढ़ा और उसको ए Rhyming scheme दे दी। दूसरा है दोस्तों प्रेज, उसको दोस्तों बी Rhyming scheme दे दी। तीसरा है दोस्तों पीटर, क्रिएचर पीटर, इस तरह से दोस्तों इसकी Rhyming scheme ए के साथ मैच होगी। बी है दोस्तों प्रेज, यहाँ पे डेज, प्रेज डेज, तो इसकी भी Rhyming scheme दोस्तों यहाँ पर मैच हो गई। फिर है दोस्तों मीटर, मीटर का यहाँ पे मैंने ए दिया क्योंकि यहाँ पे क्रिएचर से भी पीटर से भी मैच हो रही है, तो यहाँ पे इसकी फिर से ए आ गई। फिर है दोस्तों stage, stage days, stage days, यहाँ पर बी, अ, मैच हो रही है, तो A B A B A B. फिर है दोस्तों ड्रेस, और ड्रेस के बाद में यहाँ पे देखिए नैश, अगर हम इसकी पढ़ेंगे यहाँ पे इस नैश को ही देखेंगे, रेगर्ड नैश में नैश की देखेंगे ड्रेस नैश, तो यहाँ पर इसकी मैच हो रही है साउंड। तो हम क्या करते हैं Rhyming scheme निकालने के लिए दोस्तों, किसी भी लाइन की जो लास्ट वर्ड होते हैं उसके साउंड को देखते हैं कि वो किसके साथ मैच हो रहा है, तो उस, उसी तरह से उसकी Rhyming scheme हम बनाते चले जाते हैं। अब जब भी लास्ट में देखिए यहाँ पर दो Rhyming scheme जो है वो मैच हो गई हैं सी सी, तो ये जो है लास्ट में यूज हुआ हुआ एक Couplet है, ठीक है, मतलब ये 6 लाइन का stanza हो गया और ये एक Couplet हो गया। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। I hope आपको Ottava Rima समझ में आ गया होगा, इसकी Rhyming scheme, इसकी लाइंस, किसने इसको इंट्रोड्यूस किया, ये सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं। अब बात करते हैं दोस्तों Spenserian stanza की। Spenserian stanza जो होता है दोस्तों ये एक 9 लाइन का stanza होता है। जी हाँ सर, ये जो stanza है इसके अंदर दोस्तों 9 लाइंस होती हैं। ये हमेशा यूज होता है दोस्तों लॉन्ग नैरेटिव पोएम्स को लिखने के लिए।
It was invented by Edmund Spenser for his epic poem The Faerie Queene. इसको जो इन्वेंट किया था दोस्तों वो किसने किया था? वो किया था एडमंड स्पेंसर ने। किस वर्क के लिए किया था दोस्तों? इन्होंने अपनी एपिक पोएम के लिए किया था। जैसा कि मैंने आपको बताया ये हमेशा नैरेटिव पोएम्स के लिए यूज होता है। तो देखिए ये एक एपिक पोएम है, मतलब नैरेटिव पोएम है द फेरी क्वीन। इन्होंने इस, इसका नाम था पोएम का फेरी क्वीन, इसके लिए इन्होंने इस स्टैंजा को दोस्तों इन्वेंट किया था। Eight lines in iambic pentameter followed by a single Alexandrine line in iambic hexameter. जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया इसके अंदर जो होती हैं वो नाइन लाइन होती हैं, ठीक है। आठ लाइन जो हैं इसके अंदर में इस्तेमाल हुई भी वो कौन सी हो, मीटर में होती हैं दोस्तों? आयाम्बिक पेंटामीटर में होती हैं। लेकिन जो इसके अंदर नवी लाइन है, जो नवी लाइन यूज होती है दोस्तों वो किस में होती है? आयाम्बिक हेक्सामीटर में यूज होती है। ये नवी लाइन जो है आयाम्बिक हेक्सामीटर में यूज होगी। अब इन्हें हम पहचानेंगे कैसे दोस्तों? इन्हें पहचानने के दो तरीके होते हैं। एक तो हमें मीटर निकालना आना चाहिए तो हम आराम से इसे पहचान लेंगे, और नवी लाइन की एक पहचान ये भी है कि वो बाकी आठ लाइनों से लंबी होगी, ठीक है। बाकी आठ लाइनों से नवी लाइन जो है वो लंबी होगी क्योंकि उसमें हेक्सामीटर का इस्तेमाल हुआ है। दोस्तों इसकी Rhyming scheme को समझ लेते हैं। यहां पर इसकी Rhyming scheme देखिए, A B A B B C B C C, इस तरह से इसकी Rhyming scheme है। मैं आपको दोस्तों इसे stanza से समझा देता हूं। जो मैंने stanza लिया है वो लिया है लोटस ईटर्स से, जो लिखा है एल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने। दोस्तों जैसे ही मैंने आपको यहाँ पर ये Rhyming scheme बताई थी तो आपने यहाँ पर एक चीज नोटिस की होगी कि इसमें देखिए फिर से एक Couplet का इस्तेमाल हुआ है। जब भी कभी हम नैरेटिव पोएट्री लिखते हैं तो उसके अंदर हम stanza जो यूज करते हैं वो यूज करते हैं Sestet और Rime Royal stanza, Ottava Rima या फिर Spenserian stanza का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों जब भी हम Rhyming scheme निकालते हैं उसकी हमें ध्यान देना चाहिए कि उसमें कहीं कोई Couplet तो यूज नहीं हुआ है। प्रॉपर देखना चाहिए कि उसमें किस तरह के स्टैंजास का इस्तेमाल हुआ है। तो दोस्तों ये लोटस ईटर्स से लिया गया stanza है जो लिखा है अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने। जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों, राइम निकालने के लिए हमें पूरी लाइन पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ लास्ट का एक वर्ड पढ़ने की जरूरत है। उसी के साउंड को हम मैच करते हुए चले जाते हैं, जिससे हमारा दोस्तों Rhyming scheme निकलता है। जैसे हमने निकाला स्टैम, यहाँ पर उसकी हो गई दोस्तों Rhyming scheme ए।
दूसरा है गेव, यहाँ पर इसकी हो गई दोस्तों बी। यहाँ पर दैम, दैम की हो रही है दोस्तों स्टेम से मैच, तो इसको निकाल लिया हमने ए। फिर से निकाल लिया हमने वेव, वेव की जो साउंड है दोस्तों वो गेव से मैच हो रही है, तो हमने निकाला इसका बी। फिर है दोस्तों रेव, अब रेव किसके साथ मैच हो रही है? गेव वेव के साथ, तो ये फिर से दोस्तों बी आ जाएगा। फिर है दोस्तों स्पार्क, स्पार्क जो है वो किसी के साथ भी मैच नहीं हो रही है। यदि आप देखोगे stem, stem, give, them, wave, rave, ये किसी के साथ मैच नहीं हो रही है, तो दोस्तों इसको लिखा हमने सी। नेक्स्ट है दोस्तों ग्रेव, ग्रेव किसके साथ मैच हो रही है? बी के साथ। गेव, वेव, रेव, ये जो हो रही है बी के साथ मैच हो रही है। नेक्स्ट है दोस्तों अवेक, अवेक जो है उसकी Rhyming scheme है सी। और नेक्स्ट है दोस्तों मेक, मेक जो मैच हो रही है वो अवेक के साथ ही मैच हो रही है। तो देखिए यहाँ पर सी और सी ये एक साथ आए दोनों, तो ये जो दो लाइन का दोस्तों स्टैंजा है वो Couplet है। I hope आपको Couplet अच्छे से पहचानने में आ गया होगा। जब भी कोई लाइन एक साथ लिखी हो, दो लाइन होनी चाहिए और उनकी Rhyming scheme भी सेम हो, तो वो एक दो लाइन का stanza होता है जिसे हम Couplet कहते हैं। I hope दोस्तों Spenserian stanza भी आपको समझ में आ गया। इसको Edmund spenser ने अपने एक वर्क फेरी क्वीन के लिए इन्वेंट किया था। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।